अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to our new video. तो यार कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होगे। तो जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि भाई आप लोगों के लिए एक बैड न्यूज़ है और एक गुड न्यूज़ भी है। बैड न्यूज़ क्या थी वो मैं रिकैप कर देता हूँ कि भाई BPP ने जो Admissions हैं MSc के लिए खोल दिए हैं और जो बीएससी है उसके लिए बंद कर दिए हैं। अब बीएससी अकाउंटिंग एंड फाइनेंस और accounting and finance with digital business उनके लिए एडमिशन हो गए हैं बिल्कुल क्लोज। जनवरी, फरवरी, मार्च, मई इंटेक, हर इंटेक उनके लिए हो गया है बिल्कुल बंद। लेकिन एक गुड न्यूज़ भी उन्होंने साथ साथ दे दी है कि भाई जो MSc के स्टूडेंट हैं उनके लिए हर इंटेक खुला है, जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, मई तक हर जो भी इंटेक, जो भी जिसके अंदर भी वो एडमिशन लेना चाह रहे हैं वो उनके लिए खुला है। और उसमें एक इन्होंने बड़ी ज़बरदस्त सी गुड न्यूज़ भी ऐड की है। अब ये बात मैं दोबारा बता दूं कि भाई एडमिशन बंद क्यों किए हैं, क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा हो गए हैं। दूसरी बात ये कि उनके पास बेसिकली टीचर्स ही नहीं है, स्टाफ ही नहीं है। तो भाई स्टाफ ही नहीं होगा तो ज़ाहिर बात है वो बच्चों को पढ़ाएंगे कैसे। तो भाई अब सीन ये है, जो MSc वाले हैं उनके लिए एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है कि भाई जो हर बच्चा कहता है कि यार कोई ऐसी University बताओ जो बगैर इंटरव्यू के हमें पास कर दे, यानी वो लैंग्वेज सर्ट या आइट से नहीं डरते, वो कहते हैं कि यार जो टेस्ट होता है ना हमें जो University लेती है हमें उससे बचाओ। तो भाई बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है वो ये कि जो Bpp University है उन्होंने कहा है कि बगैर इंटरव्यू, बगैर University Interview के आप लोगों का एडमिशन होगा। अब देखो ये बात मुझे पता चली है अभी ऑफिशियली, अंदरूनी बात है जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ शेयर, क्योंकि अभी पॉलिटिशियन यहाँ पे चेंज हो रहे हैं तो भाई University की पॉलिसीज़ तो कुछ भी नहीं है, वो भी चेंज हो सकती हैं। लेकिन स्टिल अब तक जो मुझे पता लगा है वो यही है कि भाई BPP ने बगैर इंटरव्यू के MSc के बच्चों के लिए Admissions ऐसे करके खोले हुए हैं। तो भाई जो जो एडमिशन लेना चाह रहा है वो जल्द से जल्द अपने फॉर्म्स फिल करना शुरू करो और एडमिशन ले लो, क्योंकि इनकी फ़ीस भी बहुत ज़्यादा मुनासिब है। हाँ, अगर आपको कोई हेल्प चाहिए हो एडमिशन BPP के लिए, सिर्फ फ़िलहाल BPP के लिए इन इंटेक्स के अंदर, तो आप मेरी हेल्प भी ले सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, तो मैं भी आपकी हेल्प कर सकता हूँ। अगर आप London, Birmingham, Manchester जिस भी कैंपस में जाना चाह रहे हो तो मैं आपका एडमिशन करवा सकता हूँ, बेशक पाकिस्तान में हो, बांग्लादेश में हो, इंडिया में हो, लेकिन शर्त एक है, आपकी 2.33 CGPA से ज़्यादा आपकी सी यानी 2.4 से ज़्यादा CGPA होगी तो भैया आपका एडमिशन करवाना मेरी गारंटी है। लेकिन शर्त यही है कि भाई एक तो आपकी CGPA ठीक हो, दूसरा ये कि आपकी जेब भी ठीक हो। क्योंकि अभी कल <laughs> मुझे एक लड़का मैसेज कर रहा था कि यार अगर मैं अपनी NHS ना दूं, यानी कि इंश्योरेंस फ़ीस ना दूं, तो क्या मैं आ सकता हूँ। देखो यार, जब आपने इंश्योरेंस पे करना है तभी आपकी एम्बेसी फ़ी भी होती है, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप बगैर दिए, क्योंकि ये ये कौन एक फ़र्ज़ है जो हर बंदे ने अदा करके आना है। तो जब तक ये पे नहीं करोगे तब तक वीज़े के लिए क्लेम कैसे करोगे यार, जो सीधी बेसिक बात है। तो उसके बाद एक मुझे लड़का कहता है यार बगैर बैंक स्टेटमेंट के आना। तो यार बगैर बैंक स्टेटमेंट आप Uk वालों को कैसे शो करवाओगे कि भाई मेरे पीछे इतना पैसा पड़ा हुआ है, मैं बहुत अमीर हूँ, मैं आ सकता हूँ। तो जब तक वो ये देखेंगे नहीं कि यार आपकी जेब में माल है, आपको एडमिशन कैसे देंगे, उनको क्या गारंटी मिलेगी कि यार आप इधर आके अपने खर्चे उठा सकते हो। उनको तो यही होगा ना, इधर आओगे आगे तो भाई अपना University को गेड़ी कराओगे और यहाँ पे कहीं इलीगल हो जाओगे या समथिंग लाइक that, आपका कोई रिश्तेदार होगा वहाँ चले जाओगे। तो इस वजह से वो बैंक स्टेटमेंट जो है वो हर बंदे को दिखानी ही पड़ती है। तो भाई अगर किसी को एडमिशन में मदद चाहिए हो तो मुझे इंस्टाग्राम पे कर देना मैसेज। तो ये गुड न्यूज़ आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो, बैड न्यूज़ भी शेयर कर सकते हो। जो लोग अब तक अपने Offer latters का वेट कर रहे हैं तो भाई उन सबको है मेरी तरफ से थोड़ा सा सॉरी, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा लोग वेट कर रहे थे इसके लिए, क्योंकि BPP ऐसी University है जो आपको almost eleven thousand, ten thousand, thirteen thousand के करीब Admissions दे देती है। यानी इतने पैसे हर बंदे के सिर्फ फीस पर, फीस पे भी ज़्यादा पैसे नहीं है, जो इनिशियल है उनका सिक्सटी थ्री हंड्रेड है, मैं आपको पहले बता दूं, बेशक आप किसी भी कैंपस में चले जाओ। तो अगर आप इतने पैसे अपनी जेब में रखते हो, यानी अगर आप सिक्सटी थ्री पे करते हो और उसके बाद आपका डाल डूल के कम से कम अराउंड यार thirteen to fourteen thousand pound आपका लग जाता है। तो पाकिस्तान में कन्वर्ट कर लेना, वही आपका कोई पच्चीस के अराउंड अबाउट आपका लग जाता है। तो अगर तो कोई इतने पैसे भर सकता है तो भाई अपने आसपास देखो जो भी अच्छा कंसल्टेंट है आप उससे रुजू करो और अपना जो है आगे प्रोसीजर को कंटिन्यू करो। अगर मेरी हेल्प चाहिए तो मैंने बताया इंस्टाग्राम खुला है, मुझे मैसेज कर देना। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल पे नए हो तो चैनल कर देना सब्सक्राइब। मिलते हैं इंशाअल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।